देखिए, आज स्वतंत्रता दिवस पर बिहार के मुख्यमंत्री Nitish Kumar पटना के गांधी मैदान से 12 लाख सरकारी नौकरी देने का घोषणा किए। इससे पहले Tejashwi Yadav साल 2020 में जब 10 लाख नौकरी देने का वादा किए थे तो Nitish Kumar कह रहे थे कि इतना रुपया लाएँगे कहाँ से, लेकिन आज खुद Nitish Kumar ने 10 नहीं बल्कि कहा कि हम लोग 12 लाख सरकारी नौकरी देंगे। हम शब्द का इस्तेमाल किए हैं, तो क्या Nitish Kumar Tejashwi Yadav को अपने साथ देखते हैं या फिर बीजेपी के साथ बोल रहे हैं कि 12 लाख नौकरी देंगे? इन तमाम मुद्दों पर हम बात करेंगे। हमारे साथ प्रकाश जी हैं। क्या लग रहा है Nitish Kumar जो आज वादा किए हैं कि 12 लाख नौकरी देंगे, इस पर क्या कुछ कहिएगा?
देखिए, एक चीज हिमांशु बताना चाहेंगे, आपने भी इस बात का जिक्र किया जो Nitish Kumar ने कहा कि हम लोगों ने, सबसे पहले बात यह है कि दो सालों के बाद आप गांव देहात में सुनते होंगे शुभ मुहूर्त, जो दो साल का मुहूर्त था जिसमें Nitish Kumar इस बात का दावा करते आए कि 10 लाख सरकारी नौकरी, पिछले साल जब वो पटना के इसी ऐतिहासिक गांधी मैदान से बड़ी बड़ी बातें कर रहे थे, तब भी सुबह के मुख्यमंत्री ने अनाउंसमेंट करते हुए कहा था कि हम इससे आगे बढ़ाएंगे। और मैं आपको एक चीज याद दिलाना चाहूंगा, जिस वक्त ये Nitish Kumar हम शब्द का इस्तेमाल 2022 और 2023 में पटना के ऐतिहासिक गांधी मैदान के प्राचीर से कर रहे थे, तब Nitish Kumar के साथ सूबा के डिप्टी सीएम महागठबंधन की सरकार थी हिमांशु और महागठबंधन की सरकार के उप मुख्यमंत्री Tejashwi Yadav हुआ करते थे।
जी,
और मैं आपको अब तारीखें पीछे की याद दिलाना चाहता हूं, पीछे की तारीख इस वजह से हिमांशु कि 2020 का भी जिक्र आपने कर दिया है, और 2020 के चुनावी घोषणाओं की तारीख में अगर जाएंगे तो 24 अक्टूबर की वो तारीख थी जब हाथ में आरजेडी का मैनिफेस्टो लेकर Tejashwi Yadav प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। हिमांशु, तब Tejashwi Yadav ने कहा था कि हम बिहार से बेरोजगारी को दूर करेंगे, 10 लाख सरकारी नौकरी देंगे। अब भाई पटना से लेकर दिल्ली तक घमासान मचा कि 10 लाख सरकारी नौकरी देंगे, समझ रहे हैं? बिहार में, बिहार जैसे गरीब प्रदेश में, पिछड़ा राज्य में 10 लाख सरकारी नौकरी कहां से देंगे भाई? भाजपा के वो नेताओं को छोड़िए जो बिहार में चीख चिल्ला रहे थे। मैं बिहार के मुख्यमंत्री Nitish Kumar की बात करना चाहता हूं। बिहार के मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने पूरे बिहार में हिमांशु घूम घूम कर तब तमाम चुनावी रैलियों में यह कहा था कि बताएं पैसवा कहां से लाएंगे।
किससे पूछ रहे थे?
तेजस्वी।
Tejashwi Yadav से। आगे आपका ये सवाल होगा क्रेडिट का, लेकिन मैं आपको पहले समझाना चाहता हूं। वो Nitish Kumar जो आज 12 लाख सरकारी नौकरी देने की बात करते थे, वो Nitish Kumar कहते थे कि इसको कुछ मालूम है, पैसवा कहां जेलवा से लाओगे, अपने बाप के यहां से लाओगे। आज Nitish Kumar क्या कह रहे हैं? सीना चौड़ा करके मुस्कुरा के पत्रकारों के सामने हाथ जोड़ के कि 12 लाख सरकारी नौकरी देंगे। 12 लाख Nitish Kumar अपने मुंह से बोल रहे हैं। और बिहार की राजनीति में Nitish Kumar को पलटूराम कहा जाता है, इस वजह से कि ये वो Nitish Kumar है जो 2020 में चीख रहे थे, चिल्ला रहे थे। देखिए, हम और आप युवा हैं, हमारी और आपकी ये सोच है कि बिहार का कल्याण हो, बिहार के युवाओं का कल्याण हो। सरकारी नौकरी नीतीश जी बोरा खोल के बांटे तब, झोरा खोल के बांटे तब, एक करोड़ बांट देना तब भी हम युवाओं को खुशी होगी। लेकिन जो हिसाब, जो एस्टिमेट गनाते थे Nitish Kumar, वो गणित भूल गए क्या? वो गणित याद नहीं है क्या? 2022 के अगस्त महीने में मैं आपको ले चलना चाहता हूं। आज तारीख है 15 अगस्त और बिहार में मैं आपको 11 अगस्त 2022 की बात याद दिलाना चाहता हूं। पटना में Tejashwi Yadav का आवास था, राबड़ी आवास। वहां पर जब बिहार में नया महागठबंधन की सरकार बन गई थी, तमाम नेताओं की ओर से प्रतिक्रियाएं आ रही थी, Tejashwi Yadav से सवाल पूछे जा रहे थे। मैं आप फिर कह रहा हूं कि Tejashwi Yadav से सवाल पूछे जा रहे थे और सवाल बीजेपी के नेता पूछ रहे थे, बीजेपी के नेता, और कह क्या रहे थे कि अरे Tejashwi Yadav जी सत्ता में आ गए हैं, 10 लाख सरकारी नौकरी दीजिएगा, दीजिए ना। Tejashwi Yadav ने एक गाने का बोल सुनाकर कहा था कि थोड़ा इंतजार का मजा लीजिए, और इंतजार का मजा बिहार के युवाओं ने लिया। नीतीश जी ठीक 3 दिनों के बाद 15 अगस्त 2022 की तारीख थी, पटना के गांधी मैदान के प्राचीर से ऐलान कर देते हैं कि 10 लाख सरकारी नौकरी देंगे, और तब कहते हैं कि अब हम लोग आ गए हैं, इसने तो कहा ही है हम 10 लाख रोजगार इसमें बढ़ा देते हैं। ठीक है, तो आज Nitish Kumar भले भाजपा के साथ हैं, लेकिन लग तो रहा है ना कि वो अभी भी महागठबंधन वाला ही वादा पूरा कर रहे हैं। जी हिमांशु।
क्या लग रहा है कि बिहार में जो नौकरी की होड़ मची हुई है तो उसमें क्रेडिट कौन लेना चाहते हैं? क्योंकि महागठबंधन की सरकार थी, Tejashwi Yadav को लेकर लोगों के अंदर था कि तेजस्वी ने नौकरी दिया है और Nitish Kumar को इसके अंदर नाराजगी था, शायद वही वजह है जो Nitish Kumar फिर से महागठबंधन छोड़कर एनडीए में आ गए।
बिल्कुल बिल, बिल्कुल हिमांशु, बिल्कुल। Nitish Kumar की वो तारीख मैं आपको याद दिला देता हूं।
जनवरी का आखिरी सप्ताह 24 शायद तारीख थी। Nitish Kumar का एक बयान आता है, बड़ा दिलचस्प बयान था। Nitish Kumar ने अपने बयान में कहा था कि हमारा मन नहीं लग रहा था उधर।
हम्म।
सत्ता का परिवर्तन किया आपने बात की ना।
जी।
Nitish Kumar ने कहा कि हमारा मन नहीं लग रहा था उधर, और मन नहीं लगने के पीछे की वजह बाद में गिनाने लगा कि काम हम करते थे, क्रेडिट वो लेता था। अब Nitish Kumar को यह बात स्पष्ट करना चाहिए पब्लिक डोमेन में जाकर, जनता के बीच जाकर हिमांशु, कि आपने क्या कहा था, कैसी क्रेडिट आपको मिलनी चाहिए। आप अपने बाप के यहां से पैसा ला रहे हैं क्या? आप तो आपका ही बयान था ना, आप कहां से पैसा ला रहे हैं? ये राज्य के जनता के हित की कोई भी बात करे, देखिए वो चाहे Nitish Kumar हो, चाहे Tejashwi Yadav हो, चाहे सम्राट चौधरी हो, विजय सिन्हा हो, तमाम नेताओं को मैं कहना चाहता हूं जो बिहार के हित के लिए, बिहार के युवाओं के, किसान के, नौजवान के हित की बात करेगा, उसके हर फैसले का स्वागत होगा। क्रेडिट की जहां तक बात है, मैं तो ये कहूंगा कि Tejashwi Yadav को इसके लिए पूरी क्रेडिट मिलनी चाहिए। जब आप इस बात पर आते हैं कि पैसवा कहां से लाओगे, जो वो अगला सामने वाला कहता है, मैं Tejashwi Yadav को इशारा करता हूं कि मैं सरकार में आते ही कैबिनेट की पहली बैठक में 10 लाख सरकारी नौकरी के लिए पहली कलम चलाऊंगा, तो कुछ ना कुछ तो हिसाब किताब होगा ना, कुछ ना कुछ तो पढ़ाई लिखाई स्टडी किया होगा ना। और हिमांशु आपको याद दिलाएं, Tejashwi Yadav today Bihar News पर बातचीत कर रहे थे और हमने सवाल पूछा था Tejashwi Yadav से कि आपके पास कोई साइंटिफिक डाटा है, कहां कहां से आप देंगे, किस तरीके से। Tejashwi Yadav ने कहा कि बहुत अच्छे से अध्ययन किया है हमने और हम अध्ययन करके ही बोलते हैं। और 2020 का चुनाव भले ही Tejashwi Yadav सत्ता में नहीं आए हों, 17 महीने सरकार में Nitish Kumar साथ देकर Tejashwi Yadav की ताकत को पहले की तुलना में दोगुना बढ़ा चुके हैं। बिहार में युवाओं के अंदर इस बात का उम्मीद जगा चुके हैं कि तेजस्वी ने जो कहा है वो करेगा, तेजस्वी का कमिटमेंट है तो वो पूरा करेगा और क्रेडिट भी Tejashwi Yadav को मिला। जी हिमांशु,
अच्छा, आखिरी सवाल कि आपको क्या लगता है कि Tejashwi Yadav को इसका क्रेडिट मिलना चाहिए या फिर Nitish Kumar को?
देखिए मैंने तो स्पष्ट कर दिया, मैंने आपको क्लियर बताया कि क्रेडिट क्या होता है। क्रेडिट यही ना होता है कि भाई हमने जो कहा वो पूरा किया। और कई ऐसे गाने आपने सुने होंगे, और मैं चुनाव के दौरान का एक गाना याद दिलाता हूं और मैं Tejashwi Yadav की ही बात कर लेता हूं। बिहार में राजधानी पटना में Tejashwi Yadav चुनावी रैली को नहीं बल्कि उस वक्त जन विश्वास महारैली को संबोधित कर रहे थे। पूरे बिहार से लोग जुटे थे और उससे पहले भी जन विश्वास रैली पर Tejashwi Yadav निकले थे। एक गाना था, तुम तो धोखेबाज हो, वादा करके भूल जाते हो।
अगर ये गाना है, Tejashwi Yadav ने गाया है, तो भाई जिन लोगों ने भी चाहे जितनी भी नौकरियों की जिस भी काम का वादा किया हो, जिसका जो भी कमिटमेंट रहा हो, अगर आप कमिटमेंट से मुकर गए, अगर आपने कमिटमेंट को पूरा नहीं किया है, तो जनता तो वही कहेगी। अब Nitish Kumar को क्रेडिट मिलना चाहिए, मिलना चाहिए मैं कहता हूं, क्योंकि वो सरकार के मुख्यमंत्री हैं। लेकिन अब आपको हाल की तस्वीर याद दिला दूं, Nitish Kumar तो कई कार्यक्रमों में विभागीय मंत्री को लेकर नहीं जाते हैं। इसका मतलब ये तो नहीं ना, आप क्या कहेंगे? अब Nitish Kumar जो हैं वो सर्वे सर्वा हैं, मुख्यमंत्री हैं भाई, कुछ भी कह सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। लेकिन वो वादा किसका था, कमिटमेंट किसका था? और जनता बड़ी भोली भाली होती है, वो सब बात जानती है, सब समझती है, आप क्या करते हैं क्या कहते हैं ये सब जानती है और बखूबी उसको मालूम होता है। बिहार में 2020 के चुनाव में आरजेडी सबसे बड़ी पार्टी बनी थी और Nitish Kumar को इस बात का गुरूर हो कि 2015 में आरजेडी को उन्होंने बिहार में नंबर वन बनाया था, मजबूत पार्टी बनाया था। तो मैं याद दिलाता हूं कि 2020 के चुनाव में वही Nitish Kumar तीसरे नंबर पर चले गए, 43 एमएलए मात्र जीते थे Nitish Kumar की पार्टी के। खैर, सूबे के मुख्यमंत्री हैं और इस हैसियत से हस्ताक्षर करने का क्रेडिट Nitish Kumar को मिलना चाहिए और नौकरी देने का वादा पूरा करने का क्रेडिट Tejashwi Yadav को मिलना चाहिए। जी हिमांशु।
चलिए, तो लगातार हम लोग आपको अपडेट दे रहे हैं। Today Bihar News के चैनल पर बने रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।